नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है Financial Edda YouTube चनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि धन वैब प्लाटफॉम के अंदर आपको after market order कैसे place करना है after market order का मतलब है for example में को आज कोई share buy करना था बट आज मैं कहीं busy हो गया और यहां आज weekend है तो आज मैं buy नहीं कर सकता अब मांग लीजे मंडे को मैं कोई share buy करना चाता हूँ बट मुझे पता है कि जहां पर मैं कहीं काम से जा रहा हूँ शायद मुझे time ना मिले तो मैं कहीं अगर हूँ अब पहले से एक order place करके रहूँगा जैसे ही market open होईगी वह order हमारा और जैसे ही market open होईगी वह order मेरा execute हो जाएगा तो कैसे ये after market order place करे जाता है वो मैं आपको show करूँगा धन web platform पे तो यहाँ पर मैं आचुका हूँ अपनी watch list पे और मैं आपको show करके दिखाऊँगा कि voda phone idea को अगर में को buy करना है वो भी after market order कैसे place करेंगे तो सबसे पहले मैं voda phone idea पे click करूँगा और यहाँ पे जाऊंगा मैं buy order पे buy order पे जाने के बाद यहाँ पर मैं डाल दूँगा कितने share मैं को buy करने तो for example मैं को 10 share buy करने है इस rate पे खरीदने लिमिट अगर खरीदना है तो limit market करीदना है तो market मैं डाल देता हूँ मैं को 9 रुपे में चाहिए इसको तो 9 रुपे में में को Vodafone आइडिया कर शेयर बाय करना है इन्वेस्टिंग के लिए और मैं यहाँ पे order को place कर दूँगा अब जैसी मैं order place करूँगा आपके सामने लिखा आजाएगा Markets are closed Order will be placed when the market open देखिए अब market बंद हो चुकी है आप सभी को पता है Market Monday to Friday 7-9 से 3.30 बढ़े तक open होती है मान लीजे कि आज Friday है 3.30 बढ़े के बाद market बंद होगी बट अब Monday के दिन मेरे को order place चाहिए और मैं Monday के दिन कहीं busy हूँ इसलिए मेरे को time नहीं मिलेगा मंदे के दिन order डालने के लिए तो मैं क्या करूँगा मैं यहाँ पर लिख दूँगा market अभी closed है न तो जैसी market open होईगी मेरा order execute हो जाए और यहाँ पर भी मेरे पास काफी सारे option है कि market open होईगी तब आपका order execute होना चाहिए या उसके 30 मिनट बाद होना चाहिए या उसके 60 मिनट बाद होना चाहिए या pre open session में ही आपका order execute होना चाहिए वो आप click कर सकते हो यहाँ पर तो मैं यहाँ पर कर दूँगा execute when market open तो देखें मैंने 10 share यहाँ पर वोड़ापोन आइडिया के buy करने चाहिए वो भी 9 रूपीस के और मैंने काया है कि मंडे के दिन आज Friday है, मंडे के दिन यह share जो है मेरे को buy करना है 10 share और मैं order place करके छोड़ रहा हूँ अब मैं चाहिए अपना मंडे को कहीं busy भी हो जाएगा और जैसी 9 रूपी आएगा मेरा share buy हो जाएगा तो मैं अपना काम भी कर दूँगा और मेरा यहां पे काम जो pending रह जाता में को time ना मिलने से मैं order execute नहीं करता बट धन के इस service के वैशे यह order मेरा execute हो जाएगा तो simple है, यहां पे मैं कर दूँगा buy और मेरा order place हो जाएगा अब मैं आपको जाओंगा order section पे और आपको show करूँगा कि यह जो order है हमारा यह कहां पर नजर आएगा तो यहां पे after market में मैं जाओंगा तो आप देखिए AMO order आ चुका है, वोड़ाफोन आइडिया का AMO मतलब after market order और delivery के लिए मैंने order type डाल दिया है quantity 10 shares की, कितनी value है, सब है अभी यह status pending है, क्योंकि अभी जो share है अभी भी इससे related आपकी कोई query है तो comment section पे comment करिए, मैं जल से जल आपकी query को solve कर दूँगा, अगर यह video से related आपको और कोई query है, वो भी आप comment कर सकते हो और अभी तक आपके बाद DMAT account नहीं है तो अभी open करिए, अपना free DMAT account वो भी done app के साथ, link description में available है अभी जाइए और अपना free DMAT account open करिए धन आपके साथ, और start करिए अपना trading carrier आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में, नमस्कार